Hello guys, good morning. कैसे हैं आप लोग? आप सभी लोगों को मेरा प्यार प्यार भरा नमस्कार। मैं APS आप सभी लोगों का स्वागत करता हूं आपके अपने प्लेटफॉर्म testbook पर। चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग। और एक बात याद रखिएगा, ये बात मायने नहीं रखती है कि आप कितना धीमे चल रहे हैं, बट मायने ये रखता है कि आप रुके नहीं हैं। तो तैयारी में कंटिन्यूटी बहुत ज़रूरी होती है। इसका मतलब है कि कंटिन्यूटी, आप डेली पढ़िए। ऐसा नहीं कि आज आपने छः घंटा पढ़ लिया, कल आपने बिल्कुल नहीं पढ़ा, परसों आपने पढ़ा ही नहीं, फिर आपका दस दिन बाद तो याद आया अरे एग्जाम है, फिर आप दस घंटा पढ़ रहे हो, फिर फिर दस दिन ऐसे ही निकल जा रहे हैं, फिर आप पाँच घंटा पढ़ रहे हो। तो अगर ऐसे चलेगा तैयारी फिर नहीं हो पाती है। तैयारी में कंटिन्यूटी बहुत ज़रूरी होती है। So good morning Paki Sharma, good morning Tanya and Ravi Prakash Sharma, जय हिंद भाई, जय हिंद। आगे बढ़ते हैं, चलो सीधे हम लोग बढ़ेंगे क्वेश्चंस की तरफ। आज काफ़ी क्वेश्चंस हैं हम लोगों के। उससे पहले टेलीग्राम ग्रुप आपको बता दूं, वो है आपका APS sir testbook के नाम से है। इसको आप लोग ज्वाइन कर लीजिए। क्लास की पीडीएफ और लिंक वगैरह आपको यहीं पर अवेलेबल होगा, ठीक है। ठीक है, चलिए फिर आगे बढ़ेंगे इसी के साथ। चलो अब बढ़ते हैं हम लोग पहले सवाल की तरफ कि which state government for the first time has nominated corporate leaders as members of the Karnataka State Higher Education Council to foster industry academia collaboration. किस राज्य सरकार ने उद्योग अकादमिक सहयोग को बढ़ावा देने के लिए पहली बार कॉर्पोरेट नेताओं को कर्नाटक राज्य उच्च शिक्षा परिषद के सदस्य के रूप में नामित किया है? महाराष्ट्र, केरल, कर्नाटक और हो जाएगा कौन सा बेटा? तमिलनाडु। में आंसर क्या हो जाएगा जरा बताएं। अब देखो यहाँ पे सिंपल सी बात यह है कि यहाँ पे जो क्वेश्चन है उस क्वेश्चन में आ, जो क्वेश्चन है उसमें ही आंसर लिखा हुआ है, उस क्वेश्चन में ही आंसर है। एक बार देखिएगा कि जो क्वेश्चन है क्वेश्चन में ही आंसर है। देखेंगे ये लिखा हुआ है कर्नाटक, राइट। कहाँ गया कर्नाटक? ये रहा कर्नाटक। तो कर्नाटक के राज्य उच्च शिक्षा परिषद के सदस्यों को चुना जाएगा, तो कहाँ चुना जाएगा? कर्नाटक में ही चुना जाएगा। आंसर क्या हो जाएगा इसका? कर्नाटक हो जाएगा। तो ये तो बहुत ही आसान सवाल हो गया, कर्नाटक हो गया। चलिए इसकी रिपोर्ट करता हूँ मैं आज कि आखिरकार ऐसा इतना अच्छा सवाल क्यों। <laughs> Karnataka is the right answer. चलिए भाई बहुत बढ़िया। तो ऐसा कर्नाटक ने उन्होंने बहुत बता दिया। चलिए अगर कर्नाटक के अगर हम गवर्नर की बात करें या राज्यपाल की बात करें तो कर्नाटक के राज्यपाल कौन हो जाएंगे? गवर्नर, ये आपको पता होना चाहिए। यहाँ के जो सीएम है वो कौन है, ये आपको पता होना चाहिए। ठीक है बात। चलिए अगर राज्यपाल की बात करेंगे तो कौन हो जाएंगे बेटा? थावरचंद गहलोत। तो थावरचंद गहलोत जी हो जाएंगे यहाँ के राज्यपाल हो जाएंगे कर्नाटक के। अगर चीफ मिनिस्टर की बात की जाए तो मुख्यमंत्री कौन होंगे बेटा बताइए जरा। तो मुख्यमंत्री हो जाएंगे कौन बेटा? बसवराज बोम्मई।
बसवराज बोम्मई क्या हो जाएंगे यहाँ के चीफ मिनिस्टर हो जाएंगे। ये बात क्या करेंगे हम लोग, याद रखेंगे। चलिए फिर वेरी गुड, हाँ बसवराज बोम्मई। अगला सवाल देखते हैं यहाँ से क्या आता है कि who will help in the preserving and the reviving the Namda craft of the Kashmir. तो नामदा आपने सुना होगा, नामदा सुना होगा, नामदा धापा सुना होगा, नामदा धापा सुना है, नामदा धापा। तो वहीं पे कश्मीर के नामदा शिल्प को संरक्षित और पुनर्जीवित करने में मदद करेगा कौन? मेक इन इंडिया, प्रधानमंत्री कौशल केंद्र, या फिर प्रधानमंत्री कौशल विकास योजना, या फिर पूर्व प्रस्थान अभिविन्यास प्रशिक्षण, इनमें से कौन करेगा इनकी सुरक्षा या संरक्षा? क्योंकि देखो जितनी भी आर्ट क्राफ्ट वगैरह होती हैं ये लोग आजीविका के लिए पहले यूज करते थे, अगर आजीविका ही नहीं चलेगी उनसे तो लोग काम को छोड़ देते हैं। जैसे कि पहले गांव में लोग बढ़ई का काम करते थे, जो पुराना गांव था हमारा वहाँ पर तो बढ़ईगिरी करते थे। कुछ के जो तेल पेरने की मशीनें थी वो खुद के वहाँ थी, राइट। तो बहुत सारे ऐसे काम थे जो गाँव वाले खुद ही करा करते थे, लेकिन उससे फिर उनको प्रॉफिट नहीं मिला, आजीविका नहीं मिली, ठीक है। जैसे कि एक बहुत बड़ा वर्ग है जैसे सिलाई करने वाला, दर, दर्जी वर्ग है, वो अब देखो मॉल आ गए, मॉल के बाद देखोगे विशाल मेगा मॉल, ये सब अलग अलग छोटे छोटे मॉल आ गए। ये सौ रुपये की टी शर्ट दे देते हैं, दो सौ की टी शर्ट दे देते हैं। कोई शर्ट लेने जाओ तो ढाई सौ की शर्ट मिल जाती है, दो सौ की शर्ट मिल जाती है, डेढ़ सौ की शर्ट मिल जाती है। तो जब डेढ़ सौ दो सौ की शर्ट इंसान को मिलने लगेगी तो वो क्यों पहले दुकान पर जाएगा, तीन सौ का कपड़ा खरीदेगा, चार सौ का कपड़ा खरीदेगा, उस कपड़े को फिर टेलर पास लेके जाएगा, फिर टेलर को नाप देगा, हाँ उसके बाद वो सिलेगा, वो भी दो सौ रुपया लेगा और पाँच सौ रुपया हो जाएंगे। तो ऐसे में सोचता आदमी चलो यार वहीं वहीं से उठा लेते हैं, दो बार का तो पहनना है। तो इसलिए एक वर्ग वो भी ख़त्म होता चला जा रहा है। ऐसे बहुत सारे वर्ग हैं जो ख़त्म होते चले जा रहे हैं। और इंडिया में भी ऐसे ही होता है, इंडिया में पहले ही बहुत यही हुआ था। तो अभी जितनी भी हमारी पुरानी जो संस्कृति है, कल्चर है, उसको ज़िंदा रखने के लिए सरकार क्या कर रही है, कदम उठा रही है, जिसमें कि आपका ये आ रहा है एक, किसके द्वारा उठाया जाएगा जरा बताइए। तो ये प्रधानमंत्री कौशल विकास योजना के द्वारा कदम उठाया जाएगा, प्रधानमंत्री कौशल विकास योजना, ठीक है बात। चलिए आगे बढ़ेंगे इसी के साथ, ओके। तो और इसका पहला लक्ष्य होगा कि पहला लक्ष्य होगा कि जम्मू कश्मीर के जो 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 युवा हैं, जो वहाँ के लोग हैं, उनको क्या करना है इसके बारे में जानकारी देना, इसके बारे में उनको कौशल बनाना, इसके बारे में उनको एक इंडस्ट्रियल लेवल पर लेके आना। तो ऐसा कुछ करने की उम्मीद यहाँ पर जताई जा रही है। अच्छा एक बात बताइए, जैसे प्रधानमंत्री कौशल विकास योजना की बात करें तो इन्होंने देश में जगह जगह पर अलग अलग युवाओं को, लोगों को कौशल बनाने की योजना चलाई। तो प्रधानमंत्री कौशल विकास योजना की शुरुआत कब हुई थी जरा बताइए। P M K V Y, P M K V Y जरा बताइए, पी एम के वी वाई की स्थापना कब हुई थी, कब चलाई गई थी जरा बताइए। प्रधानमंत्री कौशल विकास योजना कब स्टार्ट हुई थी, तो देखेंगे आपका आंसर इसमें से कौन हो जाएगा। पंद्रह जुलाई दो हज़ार सोलह में। अरे रे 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 कृष्ण शंकर पांडे, पंद्रह जुलाई दो हज़ार दो हज़ार पंद्रह, पंद्रह जुलाई 2015 क्या हो जाएगा इसका राइट आंसर हो जाएगा, ये बात नोट कर लेंगे, ठीक है बात। चलो आगे बढ़ते हैं, अब आगे बढ़ा जाए। चलो तो ऐसे कुछ सवाल याद रखिएगा, पंद्रह जुलाई दो हज़ार पंद्रह इज द राइट आंसर हो जाएगा। ये सोलह कैसे लगा रहे हो, सोलह कैसे लगा रहे हो? अब देखो यार सोलह की बात करें, देखो मैं तुम लोग ना देखो तीन फेज में चली, P M K V Y, P M K V Y one point O, तो ये दो हज़ार पंद्रह में इसकी स्टार्ट हुई थी। अगर पूछा जाए P M K V Y two point O, तो ये दो हज़ार सोलह से कब तक चला, दो हज़ार बीस तक, दो हज़ार सोलह से दो हज़ार बीस तक, ठीक है। चलिए आगे बढ़ेंगे आपका। चलो अब जो चल रहा है वो चल रहा है P M K V Y three point O चल रहा है, तो अब चल रहा है P M K V Y three point O चल रहा है, जो कि अभी चलाया जा रहा है। तो इसको आप लोग क्या करेंगे, नोट कर लेंगे। आई बात समझ में बचुआ कि नहीं ना आई? आई हाँ जी, दो हज़ार पंद्रह लग रहा था, बट हम लास्ट वाले फेज को ऐड करके बोल दिए sir, sorry for that, no issue. बस याद रखिएगा तीन है, एक दो और तीन, तीनों याद रखेंगे, ठीक है। चलो बच्चों आगे बढ़ेंगे। गलतियां करो हजार करो, हाँ, लेकिन एक गलती बार बार मत करो। Rajasthan will host first G twenty Sherpa meeting from December चार टू सात दो हज़ार बाईस in which of the following cities. तो राजस्थान निम्नलिखित में से किस शहर में चार से सात दिसंबर दो हज़ार बाईस तक पहली जी ट्वेंटी शेरपा बैठक की मेजबानी करेगा? जयपुर में करेगा या फिर उदयपुर में करेगा या फिर कोटा में करेगा, कोटा में करेगा या फिर किसान करेगा, जैसलमेर में करेगा, किस जगह पे करेगा जरा बताए फटाफट। How was your exam? Exam सही किया था एग्जाम, रीजनिंग तो मतलब बहुत ही आसान थी, रीजनिंग में पच्चीस में पच्चीस हो गए, तो रीजनिंग में पच्चीस पच्चीस आंसर निकले, ऐसा नहीं तुक्का नहीं लगाया है। तो रीजनिंग में तो ट्वेंटी फाइव में से ट्वेंटी फाइव हो गए थे। और आपका ये इंग्लिश थी, इंग्लिश में हुए थे I think twenty three, twenty three question के अराउंड, ट्वेंटी थ्री का अराउंड इंग्लिश में हो गए थे, दो नहीं आ रहे थे तो वो दो छोड़ दिए थे। जीएस में उन्होंने कुछ क्वेश्चन पूछे हुए थे, चलिए तो और जीएस की बात करें, जीएस में उन्होंने दो हज़ार उन्नीस का सवाल पूछा हुआ था, दो हज़ार उन्नीस में एक अवार्ड दिया गया था, वो किसको दिया गया था वो मुझसे मिस हुआ है, मुझे याद नहीं था। और एक सवाल उन्होंने पूछा था, जीएस में पूछा था, जीएस में पूछा था एक सवाल, हाँ एक सवाल उन्होंने पूछा था कि जो लुईस स्ट्रक्चर आता है ना केमिस्ट्री में, केमिस्ट्री में जो लुईस स्ट्रक्चर आता है, लुईस लुईस डॉट स्ट्रक्चर बोलेंगे इसको पूरा, केमिस्ट्री वालों को पता होगा ये चीज़। तो उन्होंने इसमें कुछ और पूछते तो बता भी देते, उन्होंने उन्होंने इसमें से उन्होंने इसमें से ये पूछ दिया कि ये क्या बोलते हैं लुईस डॉट स्ट्रक्चर किस ईयर में इन्होंने इसकी खोज की थी। तो सच बता रहा हूँ, मैंने कई बार पढ़ा इसको, बहुत अच्छे से मुझे आता है ये लुईस डॉट स्ट्रक्चर, लेकिन इसकी ईयर मुझे नहीं पता थी। वहाँ पे ऑप्शन थे उन्नीस सौ सत्रह, उन्नीस सौ उन्नीस, उन्नीस सौ इक्कीस। और एक कोई ऑप्शन और था, वो मैं ये वाला सवाल भी मैंने छोड़ा हुआ है, और एक सवाल वहाँ पर और दो, एक दो सवाल और है। तो जीएस में मैंने ट्वेंटी वन किए हैं, झूठ की बोलूँ पच्चीस नहीं किए, ट्वेंटी वन किए हैं जो मुझे आ रहे थे, इक्कीस इधर इधर कर दिए जीएस में, और रीजनिंग में कर दिए हैं ट्वेंटी फाइव, और इंग्लिश में किए हैं ट्वेंटी थ्री, मैथ में आठ क्वेश्चन छूट गए, सोलह तक पहुंच पाए, आठ देख ही नहीं पाया, मतलब सत्रह तक पहुंचा था, आठ नहीं देख पाया था, जिसमें सिर्फ दो क्वेश्चन छोड़े थे, पंद्रह क्वेश्चन मैथ में किए थे और आठ क्वेश्चन छूट गए, मतलब टाइम ही खत्म हो गया, ठीक है। बट देखते हैं क्या होता है। चलो आगे बढ़ेंगे। अब देखो यहाँ से क्या होता है, जी ट्वेंटी शेरपा बैठक की मेजबानी करेगा कौन हो जाएगा, उदयपुर हो जाएगा, ये उदयपुर नोट कर लेंगे इधर। जी ट्वेंटी शेरपा बैठक की मेजबानी कौन करेगा, उदयपुर करेंगे। चलिए चलो आगे बढ़ेंगे। नहीं एसएससी के इससे पहले भी दिया मैंने, प्री दो बार दिया हुआ है, प्री एसएससी का दोनों बार क्वालिफाई हुआ, हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है। आराम से देखो जीएस में एक आध गलत होगा तो, इंग्लिश में गलत होगा तो एक दो होंगे बस, इस बार इंग्लिश सही जा रही है तो हो गया। मैथ में जितने किए वो एकदम सही, जिसके आंसर निकले वही किए। चलो तो आप जाओ उदयपुर। आगे बढ़ते हैं इधर। दो दिसंबर 2022 को पैंसठवीं राष्ट्रीय निशानेबाजी चैंपियनशिप में किसने दोहरा स्वर्ण जीता? तो who won the double gold at the sixty fifth national shooting championship on the second December 2022? बताएं जल्दी से बेटा, सेकेंड दिसंबर 2022 को किसने जीता? चलो राष्ट्रीय निशाने चैंपियनशिप में किसने दोहरा स्वर्ण पदक जीता, बताएं। आंसर क्या हो जाएगा बेटा? हमारे जो है सरबजोत सिंह, हरियाणा के हैं, हरियाणा के सरबजोत सिंह हो जाएंगे। हरियाणा के सरबजोत सिंह ने क्या जीता है? दोहरा स्वर्ण पदक जीता है। वेरी गुड, ठीक है। चलिए आगे बढ़ेंगे, ठीक है, ये नोट करेंगे। और एक सवाल भी आप हाल ही में न्यूज में आया हुआ है कि वन डिस्ट्रिक्ट वन स्पोर्ट का कौन सी योजना चलाया है? वन डिस्ट्रिक्ट वन स्पोर्ट कौन से राज्य ने ये योजना चलाई है? वन डिस्ट्रिक्ट वन स्पोर्ट, क्योंकि यहाँ पर एक डिस्ट्रिक्ट में एक स्पोर्ट को क्या कर देंगे, ये उसे नामित कर देंगे कि वो डिस्ट्रिक्ट जो है उसी स्पोर्ट को बढ़ावा देंगे, वहाँ के लोग को वही स्पोर्ट्स को आगे निकल के आएंगे। तो इससे क्या हो जाएगा ना कि हर डिस्ट्रिक्ट से एक एक बंदा हर स्पोर्ट में निकल के आ जाएगा। और ऐसा करने वाला कौन सा स्टेट हो जाएगा? तो आपका जवाब क्या होगा बेटा यहाँ पर, ऐसा करने वाला कौन सा स्टेट हो जाएगा? चलो भाई, UP, UP one district one sport, क्योंकि हरियाणा बहुत आगे निकल रहा है स्पोर्ट्स में, यूपी देखा जाए तो उतना आगे नहीं जितना हरियाणा है, ठीक है। लेकिन हरियाणा की बात देखो, कई कई बार कभी कभी चीज़ों का फर्क पड़ता है, जैसे कि अभी अफगानिस्तान है तो हमेशा इतिहास गवाह रहा है कि जितने भी लड़ाकू आते थे, जितने भी लोग अटैक करने आते थे, ये अफगानिस्तान की साइड से आते थे। तो आज भी देखो वहाँ पर आतंकवाद और वो सब आ, क्या बोल, उनको बांध नहीं रख सकते आप।
सिंपल सी बात है कि बहुत तेज अगर धारा है पानी की, उसको अगर बांधने की कोशिश करोगे तो दीवार में चटके तो आ ही जाएंगे। तो वही है कि उनकी एनर्जी वैसी है। इधर आप इनकी इनको देखो तो ये सारा वही हरियाणा कुरुक्षेत्र कौन सा एरिया है, ये वही महाभारत टाइम का एरिया है, उधर टाइम का एरिया है। तो यहाँ के लोगों में जगह जगह के हिसाब से कुछ होता है, जेनेटिक भी कुछ चीज़ें होती हैं, right. Good morning Radha, good morning. <clears throat> आगे बढ़ेंगे। टेस्ट क्रिकेट में नौवें सबसे ज़्यादा विकेट लेने वाले गेंदबाज बनने के लिए दक्षिण अफ्रीका के डेल स्टेन को किसने पीछे छोड़ दिया है? तो who has been surpassed South Africa's Dale Steyn to become the ninth highest wicket taker in the test cricket? तो वो कौन हो जाएंगे जिन्होंने डेल स्टेन को पीछे छोड़ा? हाल ही की न्यूज़ है ये, इतना बड़ा सवाल नहीं है बट फिर भी देख लीजिए एक बार। तो यहाँ पर जाएंगे नाथन लियोन, आंसर जाएगा नाथन लियोन हो जाएगा। ये मुझे एक बात बताओ, ये इतना बड़ा सवाल तो था नहीं, ये इतना बड़ा सवाल तो था नहीं कि बहुत बड़ी न्यूज़ में आया हो, ज़्यादा आया हो। ये तुम लोगों को आंसर कैसे पता रहते हैं? चलिए आंसर सबको पता है ये चीज़, कोई बात नहीं, आगे बढ़ेंगे। तो नाथन लियोन हो जाएंगे। क्रिकेट से बहुत सारे सवाल बन जाएंगे, जैसे चार हज़ार रन वाला सवाल बनेगा, चार हज़ार रन वाला सवाल बनेगा, ठीक है। ये कौन बन जाएगा जरा बताइए, सबसे ज़्यादा विकेट लेने वाला सवाल बन जाएगा, ठीक है। अब विराट कोहली का सवाल बन सकता है यहाँ से। चलिए आगे बढ़ेंगे, ठीक है। हाँ हाँ ये बड़ी न्यूज़, हाँ बड़ी न्यूज़ नहीं है भाई। चलिए आगे बढ़ेंगे। अगला क्वेश्चन यहाँ से आता है कि who won the gold medal at the International Shooting Sport Federation ISSF President's Cup held in the Cairo, Egypt on the third December 2022। तो who won the gold at the International Shooting Sport Federation ISSF President's Cup held in the Cairo, Egypt on तीन दिसंबर 2022। तीन दिसंबर 2022 को मिस्र के काहिरा में आयोजित International Shooting Sports Federation ISSF President's Cup में किसने स्वर्ण पदक जीता? तो रोहन बोपन्ना, शिवा थापा, सागर डांगी और रुद्राक्ष पाटिल। इनमें से क्या सही आंसर हो जाएगा जरा बताएं, फटाफट आंसर देंगे, इसका क्या हो जाएगा? सागर डांगी आंसर हो जाएगा बेटा यहाँ से Rudraksh Patil is the right answer हो जाएगा, ठीक है। तो Rudraksh Patil is the correct answer, ये रुद्राक्ष पाटिल ही होगा। सागर डांगी पता है तुम लोग कहाँ से पढ़ के आए हो, क्या लगा रहे हो? ये सागर डांगी कहाँ से पढ़ के आए तुम लोग, ठीक हो बताओ? ऐसे काम करेंगे तो कैसे चलेगा भैया? सागर डांगी नहीं है। चलिए सागर डांगी तो काहिरा वाले हैं, काहिरा, कायरो नहीं हो जाएंगे। सागर डांगी जो हो जाएंगे वो अक्टूबर 2022 में काहिरा। चलिए 21 अक्टूबर 2022 को जीता था, 21 अक्टूबर ये 2022 को सेम जगह पर काहिरा, काहिरा और इजिप्ट में मिस्र में जीता था। तो ये हो जाएंगे सागर डांगी, ठीक है। लेकिन इधर कौन से हो जाएंगे आपके रुद्राक्ष पाटिल हो जाएंगे, ठीक है बात। चलिए आगे बढ़ेंगे, ओके समझे। चलिए हाँ आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन देखेंगे क्या आता है। Julia Richard passed away in December 2022, in which year did she win an Oscar for the feature American Factory? तो जूलिया रिचर्ड का दिसंबर 2022 में निधन हो गया है और किस वर्ष उन्होंने अपनी फीचर अमेरिकन फैक्ट्री के लिए ऑस्कर जीता? 2018, 19, 20, 21। 18, 19, 20, 21 में से किस ईयर में जीता? Good morning Meenal Devgade ji, good morning Nikhil Sharma ji, Nikhil Pal ji, पहली बार आए हैं आप लग रहा है, क्योंकि नाम मुझे आ, मुझे पहली बार दिख रहा है आपका निखिल पाल जी, आई थिंक आप पहली बार आए हुए हैं। चलिए 2018, 2019, ओहो चलिए, तो फीचर अमेरिकन फैक्ट्री के लिए जो ऑस्कर जीता था उन्होंने वो जीता था 2020 में जीता था। तुक्का मारना मतलब तुक्का मारोगे जरूर, कुछ ना कुछ तो आंसर देना ही देना है। ये थोड़ी देर आदत सुधार लो। मैं खुद गया था, मैं, मैं ऐसे तो मेरा ईगो हर्ट हो जाता कि यार मुझे जीएस के चार सवाल नहीं आ रहे हैं, बट वो जीएस के चार सवाल नहीं आ रहे थे पेपर में, नहीं आ रहे मतलब मैंने उनको छुआ ही नहीं, मैंने उनको छोड़ के आया हूँ। इक्कीस ही करूँगा लेकिन सही करूँगा, तो छोड़ा मैंने, तो छोड़ना सीखा करो, अगर नहीं आंसर आता है तो उसको छोड़ना सीखा करो, ठीक है बात। चलिए अभी हाल ही में एक झरना दास एक पर्सनालिटी है, फेमस पर्सनालिटी है, ये किस फील्ड से बिलोंग करती हैं, इनका भी हाल ही में निधन हो गया है। तो ये उड़िया अभिनेत्री हैं, उड़िया अभिनेत्री हैं, यानी कि ये फिल्म जगत से संबंध रखती हैं, उड़िया अभिनेत्री हैं और ये फिल्म जगत से क्या रखती हैं, संबंध रखती हैं। हाल ही में जियांग जेमिन का भी निधन हो गया है। जियांग जेमिन याद रखिएगा, ये कौन है? ये जो है हमारे चाइना के <clears throat> भूतपूर्व राष्ट्रपति हैं, भूतपूर्व राष्ट्रपति हैं, यानी कि भूतपूर्व राष्ट्रपति हैं जियांग जेमिन, ठीक है। इसके अलावा देखते हैं कौन, इसके अलावा बस इतने याद रखिएगा बस। चलिए आगे बढ़ते हैं। फिर अगला क्वेश्चन यहाँ से आता है बेटा कि प्रतिबंधित पदार्थों के साथ दवाओं को सत्यापित करने के लिए एथलीटों की सहायता के लिए निम्नलिखित में से कौन सा ऐप विकसित कर रहा है? Which of the following is developing apps to assist athletes to verify medicine with the prohibited substances? तो अब क्या होगा, एक ऐप ऐप डेवलप किया जाएगा। अगर कोई मेडिसिन वो खा रहे हैं तो उस ऐप मेडिसिन को वो क्या करेंगे, उस पर स्कैन करेंगे या जो भी नाम हम डाला जाएगा वो डाला जाएगा, जिससे उन्हें पता लग जाएगा कि उसमें कोई सब्सटेंस ऐसा तो नहीं है जो डोपिंग में अब फंस जाएं वो लोग। जैसे कि मारिया शारापोवा, तो मारिया शारापोवा बहुत सुंदर थी वो, खैर मुझे बहुत पसंद थी बचपन से ही, खेलती भी अच्छा थी। तो मारिया शारापोवा फंसी थी ऐसे ही डोपिंग के केस में। उन, उन, उनका कहना था कि जिस डॉक्टर ने दवाई दी थी उस दवाई में एस्टेरॉइड थे, उन्होंने एस्टेरॉइड नहीं लिए, क्योंकि कई बार जब एंटीबैक्टीरियल दवाई खाते हैं और डॉक्टर्स हमको एस्टेरॉइड दे देते हैं, उन दवाइयों में एस्टेरॉइड्स होते हैं जो हमारी बॉडी में आ जाते हैं, तो अगर वो चेक करेंगे तो वो एस्टेरॉइड क्या करेंगे, वो निकलेंगे निकलेंगे। तो ऐसा हुआ था मारिया शारापोवा के केस में। उसके बाद एक और क्रिकेटर था, मतलब क्रिकेटर नहीं, एक खिलाड़ी था, उसके केस में भी यही हुआ था कि डॉक्टर से दवाइयाँ ली थी उन्होंने और उसके बाद वो फिर उसमें आ गए थे, डोपिंग में आ गए थे। पाँच साल पाँच साल के लिए उन पर बैन लग गया था, कोई नहीं सुनता बाद में क्या हुआ था, तो फाइव ईयर का बैन लगा था, राइट। आगे बढ़ते हैं।
तो ये ऐप हो जाएगा बेटा कौन? National anti doping agency of the India. तो भारत की राष्ट्रीय डोपिंग रोधी एजेंसी जो है वो क्या कर रही है आपकी, इसकी ऐप को डेवलप करवा रही है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन यहाँ से आता है कि निम्नलिखित में से किसने गुजरात के अहमदाबाद में नरेंद्र मोदी स्टेडियम में विजय हजारे ट्रॉफी जीती? तो नरेंद्र मोदी स्टेडियम में विजय हजारे ट्रॉफी जीतने वाले कौन हो जाएंगे? सौराष्ट्र, महाराष्ट्र, यूपी और केरला। सौराष्ट्र, महाराष्ट्र, यूपी और केरला में से किसने जीती विजय हजारे ट्रॉफी? तो आपका आंसर यहाँ से क्या हो जाएगा? चलो भाई बताओ, चलो भाई आगे फटाफट। सौराष्ट्र आंसर आ रहा है बच्चों का, सौराष्ट्र आ रहा है। चलिए देखो यार, सौराष्ट्र की बात करेंगे तो देखो सिंपल सी बात है कि ये हमारी विजय हजारे ट्रॉफी की बात करेंगे, ये किससे संबंधित है पहले तो, तो विजय हजारे ट्रॉफी जो है क्रिकेट से संबंधित है, क्रिकेट से संबंधित है, जहां पर सौराष्ट्र ने हराया किसको? महाराष्ट्र को हराया। तो सौराष्ट्र ने हराया महाराष्ट्र को, कितने विकेट से हराया? पांच विकेट से हराया। ठीक है, चलिए तो जितनी ट्रॉफीज वगैरह होती है ना, ये ट्रॉफीज आपके लिए देखो, इसमें ये नहीं पूछेंगे कितने रन से हराया, कितने विकेट से हराया, कौन हराया। यहाँ पर आपसे ये पूछ सकते हैं कि वो ट्रॉफी जो है वो ट्रॉफी किससे बिलोंग करती है। तो याद रखिएगा कि जो जो स्पोर्ट्स हुए हैं उन स्पोर्ट्स की ट्रॉफी जरूर याद कर लेना। ठीक, आगे बढ़ते हैं। फिर यहाँ से क्वेश्चन आता है कि ऑन फर्स्ट दिसंबर 2022 RBI announced to adopt regulatory framework of how many tiers for urban cooperative banks UCBs based on the size of the deposits. एक दिसंबर 2022 को आरबीआई ने जमा के आकार के आधार पर शहरी सहकारी बैंकों यूएसबी के लिए कितने स्तरों के नियामक ढांचे को अपनाने की घोषणा की है? दो, तीन, चार, पाँच। यहाँ पर कितने स्तर के नियामक ढांचे को अपनाने की घोषणा की है, जरा बताएं। अच्छा सवाल है बेटा ये, चलिए बताएं। Anyone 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 anyone. देखो यहाँ पर चरण की बात करेंगे तो पहला चरण इन्होंने रखा है कितना बेटा, यहाँ पे पहला चरण रखा है आ, सौ करोड़ तक। पहली लिमिट रखी सौ करोड़ तक, दूसरी लिमिट रखी है सौ से हजार करोड़ तक। सौ से हजार जो जाएगी कौन सी बेटा, ये दूसरी लिमिट हो जाएगी सौ से हजार करोड़ तक। और तीसरी लिमिट रखी इन्होंने हजार से दस हजार करोड़। और चौथी लिमिट की बात करेंगे, फोर्थ लिमिट क्या हो जाएगी यहाँ पर, वो रखी उन्होंने दस हजार करोड़ से अधिक।
तो अब हो जाएगा चार हो जाएगा। अरे ये बात आरबीआई की बात की, आरबीआई की स्थापना पूछ देंगे जहाँ ज़्यादा और क्या करेंगे। आरबीआई एक्ट उन्नीस सौ चौंतीस, उन्नीस सौ पैंतीस की स्थापना होती है, बस इतना पूछ देंगे और क्या पूछेंगे। चलो ये लेकिन स्टेटिक में आ जाएगा, करंट में तो नहीं आएगा। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन होगा। चलिए इतने में कितने जीरो लगेंगे वो भी नहीं पता, ऐसे जोड़ लो ना, इकाई दाई सैकड़ा हजार, इकाई दाई सैकड़ा हजार, ठीक है, दस हजार, उसके बाद आएगा, उसके बाद आएगा क्या, लाख, दस लाख, करोड़, दस करोड़, बस हो गया। चलो करोड़ हो गया, उसके बाद हजार जोड़ दो, अगर दस हजार है तो दस एक हजार जोड़ दो यहाँ पर, तो ये बनेगा। चलो जीरो लगा तो लेंगे, जीरो लगाने में क्या दिक्कत है। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन देखते हैं बेटा यहाँ से कि which of the following was named winner of the Valley Gifford prize on दो दिसंबर 2022। तो निम्नलिखित में से किसे दो दिसंबर 2022 को वैली गिफोर्ड पुरस्कार का विजेता नामित किया गया था? यहाँ पर वन क्रिसमस विश या the wolf wilder, the zebras great escape या फिर the super infinite the transformation of the John Donne, इनमें से किसको किया जाएगा जरा बताइए। चलो भाई जल्दी से, एनीवन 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 एनीवन। चलो भाई देखो वैली गिफोर्ड पुरस्कार की बात करते हैं। पहले तो ये पुरस्कार क्या है, क्यों दिया जाता है, ये वैली गिफोर्ड जो पुरस्कार है क्यों दिया जाता है, किस लिए दिया जाता है, सबसे पहले आपको ये पता होना चाहिए कि क्यों दिया जाता है। तो याद देखेंगे कि जैसे कि आ, वर्तमान कोई भी अगर मामला चल रहा हो, वर्तमान मामला, वर्तमान कोई मामला चल रहा हो या फिर कोई राजनीतिक मामला चल रहा हो, राजनीतिक मामला चल रहा हो, राइट, या उसके ऊपर लिखी गई मतलब कोई भी मतलब कोई भी कला हो, कला वगैरह पे कोई भी अगर इन चीज़ों पर कोई भी अगर बुक लिखी जाती है, कोई भी अगर किताब लिखी जाती है, तो अंग्रेजी भाषा की किताबों को मान्यता देता है, उन्हें पुरस्कारित करता है। जहाँ पर इस बार जो उन्होंने अवार्ड दिया है वो किसको दिया है, वो दिया है किसको, super infinite the transformation of the John Donne. तो super infinite the transformation of the John Donne, यहाँ पे फोर्थ वन क्या, क्या हो जाएगा, इसका राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है बात, चलिए आगे बढ़ेंगे। हाँ जी, D is the right answer. अगला क्वेश्चन यहाँ से आता है बेटा कि the Kamala Devi Chattopadhyay NIF book prize 2022 has been awarded the Chipko movement at people's movement on 2 December 2022। Who is the author of the book? तो कमला देवी चट्टोपाध्याय एनआईएफ पुस्तक पुरस्कार 2022 को 2 दिसंबर 2022 को the Chipko movement of people's movement से सम्मानित किया गया है। पुस्तक के लेखक कौन हो जाएंगे? शेखर पाठक हो जाएंगे या फिर रत्नाकर सेठी हो जाएंगे या फिर हमारे दीपन चटर्जी हो जाएंगे या फिर हमारे नवदीप सिंह गिल हो जाएंगे। इनमें से क्या आंसर होगा जरा बताइए।
शेखर पाठक। चलिए आंसर हो जाएगा यहाँ पे बेटा शेखर पाठक, इसका राइट आंसर हो जाएगा। आगे देखते हैं बेटा इधर, गीता जयंती वह दिन है जब भगवान श्री कृष्ण ने अर्जुन को गीता ज्ञान समझाया था। यह पवित्र ग्रंथ गीता की कौन सी वर्षगांठ है? चलिए, गीता जयंती वह दिन है जब भगवान श्री कृष्ण ने अर्जुन को गीता ज्ञान समझाया था। यह पवित्र ग्रंथ गीता की कौन सी वर्षगांठ है? मतलब आज से कितने साल पहले ये गीता का पाठ जो है पढ़ाया था श्री कृष्ण ने, अर्जुन को पढ़ाया था, राइट? बताएं जरा। बहुत अच्छा सवाल है ये, मतलब अच्छा सवाल इन द सेंस कि मतलब थोड़ा सा लॉजिकल सवाल है। <coughs> तो गीता जयंती वैसे तो मनाई जाती है तीन दिसंबर 2022 को मनाई जाती है, तीन दिसंबर को मनाई जाती है। तो इस बार कब मनाई गई थी? 2022 में मनाई गई थी तीन दिसंबर को। हर बार गीता जयंती जो है मनाई जाती है। और यहाँ पर जो कुरुक्षेत्र में उन्होंने कुरुक्षेत्र में क्या दिया था? ज्ञान दिया था श्री कृष्ण ने। किसको? अर्जुन को ज्ञान दिया था, राइट? ये बात याद रखेंगे, क्लियर? चलो आगे बढ़ेंगे, ठीक है। तो ये आपसे कौन सी जयंती हो जाएगी, आपसे ये पूछा जा रहा है। क्यों रो रहे हो, क्या लेकर आए थे, क्या लेकर जाओगे? संसार दुखों का क्या है, अड्डा है। जो कुछ पाया यहीं पर पाया, जो कुछ खोगे यहीं खोगे, खाली हाथ आए थे खाली हाथ जाओगे, फिर क्यों रोना, क्यों छटपटाना, क्यों इतना परेशान होना है। अब इसका मतलब ये नहीं क्लास बंद करके बैठ जाना कि नहीं अब तो कोई मतलब ही नहीं है, सर नहीं बोल दिया है कि इसका कोई मतलब नहीं है, सब उद्देश्यहीन है। जीवन का सिर्फ एक ही उद्देश्य है, सुख शांति। हाँ, सब मोह माया है, सब मोह माया है। तो ऐसा है क्या? तो अब ऐसा ना पांच लड़के किताब बंद बंद कर, नहीं पढ़ेंगे, अब नहीं पढ़ेंगे, सब मोह माया है, ऐसा नहीं होता है। चलिए, तो पाँच हज़ार एक सौ उनसठवीं जो है सालगिरह मनाई जा रही है, five thousand one fifty nine वर्षगांठ जो मनाई जा रही है, इसको याद कर लेंगे। और गीता की बात करेंगे तो श्रीमद् भगवद गीता में सात सौ श्लोक हैं, सात सौ श्लोक हैं, सात सौ श्लोक के आसपास पाए जाते हैं श्रीमद् भगवद गीता में, सेवन हंड्रेड श्लोक के आसपास। चलिए, हाँ इतना ईयर हो गया, आप कैसे होगा, आप नहीं पढ़ेंगे। चलो आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन यहाँ से आता है बेटा, नोट करेंगे कि who had surpassed former batter M Azharuddin to become the sixth highest run getter for India's in ODI cricket. ODI cricket में भारत के लिए छठे सबसे सबसे ज़्यादा रन बनाने वाले पूर्व बल्लेबाज एम अजरुद्दीन को किसने पीछे छोड़ दिया है, बताइए। शिखर धवन, चलिए, ओडीआई क्रिकेट में भारत के लिए छठे सबसे ज्यादा रन बनाने वाले पूर्व बल्लेबाज एम अजरुद्दीन को किसने पीछे छोड़ दिया है? तो शिखर धवन, रोहित शर्मा, विराट कोहली या फिर श्रेयस अय्यर। इनमें से आंसर क्या हो जाएगा इसका बेटा?
आंसर जाके बेटा यहाँ पर रोहित शर्मा हो जाएगा, ठीक है, Rohit Sharma is the right answer हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं इधर कि what is the theme of the world soil day, विश्व मृदा दिवस सॉइल की थीम क्या होती है, बताइए जरा, क्या थीम हो जाएगी इसकी, विश्व मृदा दिवस की थीम क्या हो जाएगी? रोहित शर्मा तो पिछले सवाल का आंसर है, इसकी बताइए इसकी थीम क्या हो जाएगी सॉइल दिवस की या विश्व मृदा दिवस की थीम क्या होगी, जरा बताएं। विश्व मृदा दिवस की बात करेंगे या सॉइल दिवस की बात करेंगे, हर साल ये पाँच दिसंबर को मनाया जाता है। फाइव दिसंबर को क्या किया जाता है, सेलिब्रेट किया जाता है, पाँच दिसंबर को मनाते हैं इसको। और इसकी थीम की बात करेंगे तो थीम इसकी ये है कि सॉइल्स वेयर फूड बिगिंस, मिट्टी जहाँ पर खाने की क्या होती है, शुरुआत होती है। ये भी क्या हो जाएगा इसका सही जवाब हो जाएगा। ये बात क्या करेंगे, याद कर लेंगे। अच्छा, अगर पूछा जाए कि भारत में कितने तरीके की मिट्टी पाई जाती है, कितने तरीके की सॉइल पाई जाती है, तो आपका जवाब क्या हो जाएगा, मिट्टी के प्रकार या मृदा के प्रकार, सॉइल टाइप, कितने तरीके की सॉइल जो है पाई जाती हैं, तो आपका जवाब कितना होगा, आठ तरीके की पाई जाती हैं। वेरी गुड, तो आठ प्रकार की सॉइल्स जो हैं पाई जाती हैं। वेरी गुड, तो एक सवाल तो आपका ही बन सकता है। दूसरा, कितने तरीके की सॉइल की प्रोफाइल होती है, तो सॉइल प्रोफाइल कितने तरीके की होती हैं, सॉइल प्रोफाइल कितने तरीके की होती हैं, तो यहाँ पर हो जाएगा कितने तरीके की हो जाएंगे बेटा, यहाँ पर चार, ए बी सी और डी, ये चार तरीके क्या होती है, सॉइल प्रोफाइल होती है, इनको सॉइल प्रोफाइल कहा जाता है, राइट। ऊपर से नीचे बढ़ते हुए क्रम में, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, चार हो जाएगा। क्या बात है, सारे के सारे चीते हो रखे, वेरी गुड। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन यहाँ से आता है बेटा, नोट करेंगे कि who become the first ever Indian under 17 shuttler to clinch a medal at the Asian Junior Badminton Championship on 4 दिसंबर 2022। 4 दिसंबर 2022 को एशियाई जूनियर बैडमिंटन चैंपियनशिप में पदक जीतने वाली पहली भारतीय अंडर 17 शटलर कौन बनी है? तो सिमरनप्रीत कौर बरार या उन्नति हुडा या ज्योति याराजी या शिफ्ट कौर शर्मा, इनमें से आंसर क्या हो जाएगा, जरा बताइए क्या आंसर होगा इसमें से, फटाफट आंसर देंगे जल्दी से। चलिए, तो आप हो जाएंगे बेटा उन्नति हुडा हो जाएंगे। उन्नति हुडा ने काफी उन्नति की है, उन्नति हुडा क्या हो जाएगा इसका सही जवाब हो जाएगा जहां पर, ठीक है, उन्नति हुडा इज द सही जवाब हो जाएगा इसका। आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अंतर्राष्ट्रीय स्वयंसेवक दिवस आईवीडी 2022 की थीम क्या हो जाएगी? What is the theme of the international volunteer day IVD 2022? तो volunteer for a better tomorrow, volunteer together we can through volunteering, या सॉलिडेरिटी थ्रू वॉलंटियरिंग, या वॉलंटियर्स बिल्ड रेसिलियंस कम्युनिटीज, राइट। चलिए भाई आगे बढ़ेंगे।
चलो आगे क्या हो जाएगा आपका वॉलंटियरिंग। चलिए आगे क्या हो जाएगा वॉलंटियरिंग फॉर द टुमारो। तो आंसर हो जाएगा बेटा आपका कौन सा, ये हो जाएगा सॉलिडिटी थ्रू द वॉलंटियर्स या सॉलिडिटी थ्रू द वॉलंटियरिंग हो जाएगा, ठीक है, याद रखेंगे। चलिए आगे बढ़ेंगे, वेरी गुड। और ये भी कब मनाया जाता है, पाँच दिसंबर को मनाया जाता है, पाँच दिसंबर को। ये बात करीब है दो हज़ार, दो हज़ार, दो हज़ार, दो हज़ार, दो हज़ार चार या पाँच की बात होगी, जब नवोदय गया था, इंटर हुआ था, सिक्स क्लास की बात है। तो दो हज़ार सिक्स क्लास में जब गया था तो उस टाइम पर ना ऐसे ही बैठे होते क्लास में, हमारे प्रिंसिपल आते हैं, बोलते हैं I need four volunteers, वो will volunteer in your class, ठीक है। तो मैंने पूछा क्या हो, क्या मतलब बगल वाले से पूछा, अब जो मेरे बगल बैठा हुआ था उसको भी इतनी इंग्लिश नहीं आती थी, वो भी बेचारा गाँव से था। तो मैंने पूछा उसे अपने यार ये क्या बात कर रहे हैं, कल को लग रहा है मॉनिटर बनाने की बात कर रहे हैं। मैंने कहा सर मैं बनूंगा वॉलंटियर। <laughs> फिर मैं और एक, एक लड़का और था, एक लड़का, तीन लड़के एक लड़की, चार लोगों को वॉलंटियर बना के ले गए थे वो। और उसके बाद कुछ नहीं, उन्होंने दो घंटा जो उनके सामने क्लास के सामने जितनी भी वो पन्नी वन्नी पड़ी हुई थी, पन्नी पॉलीथीन या जो भी कागज़ वागज़ पड़े थे, एक घंटा तक उन्होंने वो सफाई करवाई थी उसकी, बहुत मज़ा आया था। चलो खैर आगे बढ़ेंगे। अगला क्वेश्चन यहाँ से आता है बेटा कि on which day is Indian Navy Day celebrated every year to recognise the achievements and the role of the Indian Navy in the country. तो देश में भारतीय नौसेना की उपलब्धियों और भूमिका को सम्मानित करने के लिए हर साल भारतीय नौसेना दिवस किस दिन मनाया जाता है? दो दिसंबर, तीन दिसंबर, चार दिसंबर, पाँच दिसंबर, किस दिन मनाते हैं भारतीय नौसेना दिवस? तो भारतीय नौसेना दिवस is on the चार दिसंबर, नॉट पाँच दिसंबर, इसका आंसर हो जाएगा चार दिसंबर। ठीक है काजल, वेरी गुड। चलो हाँ आगे बढ़ते हैं इधर। पाँच दिसंबर 2022 को नई दिल्ली में आयोजित millets smart nutritive food conclave में मुख्य अतिथि कौन थे? तो who was the chief guest at the millets smart nutritive food conclave held in the New Delhi on the पाँच दिसंबर 2022? अनुराग ठाकुर, गजेंद्र सिंह शेखावत, अमित शाह या फिर पीयूष गोयल, इनमें से कौन थे यहाँ पर? तो आंसर हो जाएगा यहाँ पर पीयूष गोयल। ठीक है, तो ये थे हमारे किसके मुख्य अतिथि थे यहाँ पर। आगे बढ़ते हैं इधर कि चार दिसंबर 2022 को नई दिल्ली में आयोजित कर्मचारी राज्य बीमा निगम की 189वीं बैठक की अध्यक्षता किसने की? तो बैठक वगैरह होती रहती है, इसमें यहाँ पर जो बैठक हुई है वो ही है एम्प्लॉइज स्टेट इंश्योरेंस कॉर्पोरेशन ने की है। और यहाँ पर कितने क्या किसने इसकी, चलो good morning Ankita Sharma, good morning Ankita, बहुत लेट हो रही है आजकल। चलिए भूपेंद्र यादव आंसर हो जाएगा हमारे भूपेंद्र यादव। और भूपेंद्र यादव क्या है, कौन है भूपेंद्र यादव, कौन है भूपेंद्र यादव भाई, क्यों इनसे अध्यक्षता करवाई गई है? कोई तो रीजन होगा इनसे अध्यक्षता करवाने का कि भाई भूपेंद्र यादव क्यों अध्यक्षता कर रहे हैं, तो बताइए फटाफट। चलो भूपेंद्र यादव क्यों अध्यक्षता कर रहे हैं, क्या रीजन है?
चलो बताओ जल्दी से। भूपेंद्र यादव कौन है? भूपेंद्र यादव भाई गुड मॉर्निंग, गुड मॉर्निंग। नहीं, भूपेंद्र यादव आंसर तो ठीक है, लेकिन है कौन, कौन से मंत्री हैं? कोई मंत्री हैं या क्या है बताओ फिर। कोई आंसर नहीं दे रहा यहाँ पे, ये गलत बात है। चलो मत दो, मैं लिख देता हूँ। केंद्रीय श्रम एवं रोजगार मंत्री, केंद्रीय श्रम एवं रोजगार मंत्री हो जाएंगे यहाँ पर। अगला क्वेश्चन देखेंगे यहाँ से क्या आता है कि the directorate of the revenue intelligence DRI is celebrating which anniversary of its founding day on the fifth to six December 2022। तो राजस्व खुफिया निदेशालय डीआरआई 5 से 6 दिसंबर 2022 को अपने स्थापना दिवस की कौन सी वर्षगांठ मना रहा है? कौन सी वर्षगांठ मनाएगा? 59, 62 या फिर 65 या 68, इनमें से कौन सी वर्षगांठ मनाएगा? तो यहाँ पे आंसर आपका क्या होने वाला है? तो देखो राजस्व खुफिया निदेशालय की बात करेंगे तो इसकी जो स्थापना हुई थी वो कब हुई थी? 4 दिसंबर उन्नीस सौ सत्तानवे को हुई थी। तो 4 दिसंबर उन्नीस सौ सत्तावन में इसकी स्थापना की गई थी। इसी वजह से इसका 4 दिसंबर को क्या मनाया जाता है? स्थापना दिवस मनाया जाता है। तो अगर इसमें तैंतालीस बाईस की बात करें, अगर जोड़ लें इसमें तो कितना हो जाएगा? ये ये हो जाएगा पैंसठ हो जाएगा। तैंतालीस बाईस कितना हो जाएगा? सिक्सटी फिफ्थ एनिवर्सरी जो है वो मना रही है वर्षगांठ। ठीक है, आगे बढ़ेंगे। फिर आज आता है कि who will lead the official Indian delegation to the United Arab Emirates at the Abu Dhabi space debate on 5 December 2022। 5 दिसंबर 2022 को अबू धाबी स्पेस डिबेट में संयुक्त अरब अमीरात में आधिकारिक भारतीय प्रतिनिधिमंडल का नेतृत्व कौन करेगा? तो यहाँ पे पीयूष गोयल, जितेंद्र सिंह, धर्मेंद्र प्रधान या फिर राजनाथ सिंह, इनमें से आंसर हो जाएगा। तो कौन सा होगा जरा बताइए फटाफट। चलो अबू धाबी स्पेस डिबेट में, तो अबू धाबी जो स्पेस डिबेट है आपका उसमें जो भाग ले रहे हैं, जो नेतृत्व कर रहे हैं वो जाएंगे जितेंद्र सिंह हो जाएंगे। और जितेंद्र सिंह यहाँ पे कौन है, क्या इनके पास पोर्टफोलियो है? तो जितेंद्र सिंह के बारे में आपको पता होना चाहिए क्या पोर्टफोलियो है, कौन है। तो हमारे जो केंद्रीय मंत्री हैं जितेंद्र सिंह हैं, केंद्रीय मंत्री, केंद्रीय मंत्री जितेंद्र सिंह जी जो हैं वो क्या कर रहे हैं यहाँ पर भाग ले रहे हैं। ठीक है, आगे बढ़ेंगे इसी के साथ। अगला क्वेश्चन यहाँ से आता है बेटा कि आर वेंकटरमन की 109वीं जयंती हर साल 4 दिसंबर को मनाई जाती है। उन्होंने भारत के राष्ट्रपति के रूप में कार्य किया। तो R Venkataraman one nine one zero ninth birth anniversary celebrated on the four December every year. He served as the president of India. छठा, सातवां, आठवां, नौवां। छठा, सातवां, आठवां, नौवां कौन से नंबर के रहे हैं जरा बताइए आर वेंकटरमन। <coughs> चलिए R Venkat, R Venkat, R Venkat, R Venkat. तो यहाँ पे आप देखेंगे जिन्होंने भारत के आठवें राष्ट्रपति के रूप में कार्य किया था, भारत के आठवें राष्ट्रपति में कार्य किया था, तंजावुर से बिलोंग करते थे, राइट। आगे बढ़ेंगे, अगला क्वेश्चन यहाँ से आता है कि PM Narendra Modi will inaugurate the sixth Vande Bharat train in which of the following cities on 11 दिसंबर 2022। मोदी जी वंदे भारत, वंदे जो भारत ट्रेनें हैं उनका ही उद्घाटन करने में लगे हुए हैं, बढ़िया बात है। तो वंदे भारत ट्रेन का उद्घाटन करेंगे नागपुर, जयपुर, इंदौर या फिर मथुरा, किस जगह पर करेंगे वंदे भारत का उद्घाटन? <clears throat> छत्तीसगढ़ टू नागपुर, क्या बात है, यहाँ पे बच्चे पहले ही आंसर दे रहे हैं, ये सब पढ़ के आ जाते हैं क्या पहले से ही? बहुत सही, चलो आगे बढ़ेंगे। तो बात करते हैं यहाँ पे नागपुर हो जाएगा, तो ये ये से नोट कर लेंगे कहाँ से कहाँ तक, कहाँ से कहाँ तक, छत्तीसगढ़ से नागपुर, वेरी गुड, क्या बात है, छत्तीसगढ़ से नागपुर हो जाएगा, या मुंबई से लखनऊ भी चला दें यार एक, छत्तीसगढ़ से नागपुर हो जाएगा इसका सही जवाब, ठीक है। चलिए आगे बढ़ेंगे, छत्तीसगढ़ टू, चलिए संतरे मिलते हैं, मतलब बाकी में क्या नागपुर में संतरे होते हैं क्या इतने अच्छे, जितना फेमस है संतरे के लिए नागपुर, क्या बाकी में होते हैं क्या, कि मतलब ऐसे ही फेमस है बस? क्योंकि नागपुर फेमस होता तो मुंबई में संतरे देखने को मिलते, लेकिन मुंबई में यहाँ संतरे देखने को तो मिल नहीं रहे, अब पता नहीं अभी क्यों नहीं मिल रहे हैं। खैर आगे बढ़ते हैं। इसके अलावा देखेंगे कि छत्तीसगढ़ विधान, अच्छा ये बताइए रेलवे की स्थापना कब हुई थी, रेलवे की स्थापना कब की गई थी? अगर इंडिया में बात की जाए तो इंडिया में रेलवे की स्थापना कब की गई थी, कौन से ईयर में की गई थी? चलिए कौन से ईयर में रेलवे की स्थापना की गई थी, स्थापित किया गया था रेलवे रेलवे को? तो रेलवे की स्थापना बहुत पहले हो गई थी। अगर रेल मंत्रालय की बात करेंगे तो रेल मंत्रालय जो है वो कब स्थापित किया गया था इंडिया में? वो किया गया था 1905 में, 1905 में किया गया था, 1905 में किया गया था रेलवे या रेल मंत्रालय की स्थापना। और अगर बात की जाए कि रेल मंत्रालय की स्थापना करते समय पर कौन हमारे गवर्नर जनरल हुआ करते थे, तो आपका जवाब क्या हो जाएगा? तो इस समय पर 1905 में जब रेल मंत्रालय बना था तो लॉर्ड कर्जन, लॉर्ड कर्जन रहे होंगे इस टाइम पर। डलहौजी, अच्छा काजल सही बताइए, डलहौजी, हाँ 1905 में डलहौजी की आत्मा आएगी ना रेल मंत्रालय का उद्घाटन करने के लिए। चलिए आगे बढ़ेंगे। अगला क्वेश्चन यहाँ से आता है, नोट करेंगे कि छत्तीसगढ़ विधानसभा ने सर्वसम्मति से दो विधायक पारित किए, राज्यपाल द्वारा अनुमोदित किए जाने के बाद विधेयक अधिनियम के रूप में परिवर्तित हो जाएंगे और एसटी में, एससी में, ओबीसी में और ईडीसी, ईडब्ल्यूएस में कितने प्रतिशत कोटा प्रदान किए जाएंगे। तो यहाँ पर उन्होंने विधेयक पारित किए हैं, दो विधेयक पारित किए हैं और इसके अनुसार यहाँ पर वो रिजर्वेशन उन्होंने चेंज कर दिए हैं। तो इसके अकॉर्डिंग यहाँ पर एसटी, एससी, ओबीसी और ईडब्ल्यूएस में कितने परसेंट कोटा जो है मिलेगा। ये ऑप्शन ये हटा दीजिए, यहाँ पर ऐसे दीजिए।
आप दीजिए वाले आंसर। चलो आ जाओ फटाफट जल्दी से आंसर लगाओ, कितना एसटी में मिलेगा रिजर्वेशन, कितना एससी में मिलेगा और कितना ओबीसी में मिलेगा। चलिए भाई आगे बढ़ेंगे। <laughs> चलिए देखो एसटी के लिए उन्होंने दे रखा है कितना, बत्तीस परसेंट, तो एसटी का रिजर्वेशन कितना है, बत्तीस परसेंट दे दिया भाई साहब। चलो ये बत्तीस परसेंट दे दिया। एससी को दे दिया उन्होंने कितना, तेरह परसेंट। ओबीसी को दे दिया कितना, सत्ताईस परसेंट। किस हिसाब से बांटा इन्होंने यही समझ में नहीं आ रहा है। ओबीसी के सत्ताईस परसेंट आ, आ जाएगा। और इसके अलावा ई डब्ल्यू एस को कितना दिया है, चार परसेंट, चार परसेंट दिया। तो दो तीन पाँच सात पाँच सात बारह चार सोलह के छः एक तीन चार एक पाँच पाँच दो सात, छिहत्तर परसेंट हो गया यही। जनरल का भी मान लीजिए, जनरल का कितना हो जाएगा, चौबीस परसेंट हो जाएगा। लेकिन यहाँ पर जो संख्या है वो ज़्यादातर किसकी है, एस टी, एस टी वगैरह की है, एस टी ओ बी सी की वगैरह की जनसंख्या है। ट्राइबल एरिया ज़्यादा है इधर, तो इस वजह से इसीलिए इसको जो है ज़्यादा दिया गया है रिजर्वेशन। ठीक है, आगे बढ़ेंगे अगला। तो यहाँ से कौन सा हो जाएगा जरा बताइए, बत्तीस तेरह सत्ताईस चार है कोई, ये बी वाला आंसर हो जाएगा। आगे बढ़ेंगे, क्वेश्चन यहाँ से अगला आता है कि महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री एकनाथ <clears throat> Shinde ने घोषणा की है कि राज्य एक अलग विभाग स्थापित करेगा। किसका? तो राज्य किस चीज़ का एक अलग विभाग स्थापित करेगा? For the welfare of the working women, for the welfare of the beedi workers, for the welfare of the differently abled persons, या नन ऑफ these. इनमें से कोई नहीं, इनमें से कोई नहीं। क्या करेगा जरा बताएं। तो महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री एकनाथ शिंदे ने घोषणा की है कि राज्य एक अलग विभाग स्थापित करेगा। किसके लिए? For the welfare of the differently abled person, right, D A F के लिए एक अलग डिपार्टमेंट बनाएगा। वेरी गुड। अगला क्वेश्चन देखेंगे यहाँ से कि निम्नलिखित में से किस स्थान पर जल्द ही भारत का पहला डार्क नाइट स्काई रिजर्व होगा। तो which of the following places is all set to soon have the India's first dark night dark night sky reserve? Shimla, Ladakh, Dehradun, New Delhi. Shimla, Ladakh, Dehradun, New Delhi. Ajay Sapna good morning. देख रहे हैं अजय सपना, सपना का सपना देखकर, सपने से जागकर, सपने में कभी कभी सपने से पढ़ने आ गए हैं। चलिए भाई दोनों लोगों का स्वागत है। <clears throat> तो आंसर हो जाएगा बेटा इसका लद्दाख हो जाएगा, लद्दाख में। ठीक है, पहला डार्क नाइट स्काई रिजर्व घोषित किया जाएगा कहाँ पर? लद्दाख में। ठीक है, चलिए आगे बढ़ेंगे। ओके, मतलब इसमें क्या हो जाएगा, इसमें आ, क्या किया जाएगा, इसमें इन the sense इसमें क्या किया जाएगा, टेलीस्कोप लगाए जाएंगे यार, इसमें टेलीस्कोप लगाए जाएंगे। और टेलीस्कोप लगा के क्या करोगे, यहाँ पर यहाँ पर तारे देखोगे, क्या करोगे, तारे देखेंगे। जिन लोगों को तारे देखने का शौक है, तारों में जा तो नहीं सकते हैं बट तारे देख तो सकते हैं। ठीक है बात, चलिए आगे बढ़ेंगे। तो यहाँ पर एक गांव पड़ेगा जिसका नाम है हेनले, हेनले गांव में क्या करेंगे, ये डार्क नाइट स्काई रिजर्व क्या करेंगे, इसको बनाएंगे और यहाँ पर क्या करेंगे, पावरफुल टेलीस्कोप लगाएंगे और जहाँ से ये क्या कर पाएंगे, देख पाएंगे तारों को, ग्रहों को, नक्षत्रों को, जैसे नहीं रिजर्व बनाएंगे उस एरिया को कि वहाँ पर लाइट वाइट ज़्यादा नहीं होगी तो सीधे आपको वो दिखेंगे तारे वगैरह। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। भारत में गैस मूल्य निर्धारण फार्मूले की समीक्षा के लिए भारत सरकार द्वारा गठित किरीट पारेख पैनल ने किस वर्ष तक भारत में गैस की कीमतों को नियंत्रण मुक्त करने की सिफारिश की है? तो यहाँ पर Kirit Parekh panel setup by the government of India और to review the gas pricing formula in India has recommended to to deregulate gas prices in India by which year? 2024, 25, 26, 27। तो यहाँ पर जाएगा 2026 इसका जवाब हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं अगले सवाल की तरफ। सितंबर दिसंबर 2022 के महीने के लिए किस देश ने संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद यूएनएससी की अध्यक्षता ग्रहण की है? तो which country has assumed the presidency of the United Nations Security Council for the month of December 2022? Bhutan, Singapore, Indonesia या फिर भारत या फिर इंडिया? बताएं क्या हो जाएगा इसका जवाब? इंडिया। वेरी गुड, इंडिया इसका जवाब हो जाएगा। अगला क्वेश्चन यहाँ से देखते हैं बेटा क्या आता है कि brave hearts of Bharat vignettes from Indian history पुस्तक के लेखक कौन हो जाएंगे? तो who is the author of the book brave hearts of the Bharat vignettes from Indian history, जरा बताइए। तो यहाँ पर हो जाएगा पवन सिंह लाल, विक्रम संपत, आराधना जौहरी या फिर जे जे सिंह। इनमें से आंसर आपका क्या होगा? चलिए चलो पवन सिंह लाल, हाँ विक्रम संपत आंसर आ रहा है, वेरी गुड, विक्रम संपत इसका आंसर हो जाएगा। आगे बढ़ेंगे। भारत और बांग्लादेश के बीच सांस्कृतिक संबंधों का जश्न मनाने वाला पहला सिलहट सिलचर महोत्सव 2 दिसंबर 2022 को किस राज्य में शुरू हुआ? चलिए, तो भारत और बांग्लादेश के बीच में जो कल्चरल रिलेशनशिप है उनको बनाने की बात की जा रही है ताकि वो उनकी जो रिलेशनशिप है वो बने रहें। तो ऐसा करने के लिए एक सिलहट सिलचर महोत्सव 2 दिसंबर 2022 को किस राज्य में शुरू हुआ? तो त्रिपुरा, असम, मेघालय या फिर पश्चिम बंगाल। त्रिपुरा, असम, मेघालय या फिर पश्चिम बंगाल में से आंसर जो जाएगा वो जाएगा कौन सा बेटा आपका? वो जाएगा असम हो जाएगा, असम। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। केंद्रीय मंत्री वीरेंद्र कुमार 2 दिसंबर 2022 को निम्नलिखित में से किस शहर में दिव्य कला मेला 2022 का उद्घाटन करेंगे? तो union minister Virendra Kumar will inaugurate DIVY Kala Mela 2022 in which of the following city on 2 December 2022? जरा बताएं। लखनऊ, न्यू दिल्ली, मुंबई या फिर जयपुर। लखनऊ, न्यू दिल्ली, मुंबई, जयपुर में से किस जगह पर ऐसा करने वाले वो हैं? तो आपका आंसर क्या हो जाएगा? न्यू दिल्ली इसका सही जवाब हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं इधर।
कि किस केंद्र शासित प्रदेश में आवासीय भवनों पर रूफ टॉप सौर ऊर्जा संयंत्रों की स्थापना की मंजूरी दे दी गई है। In which union territory the installation of the roof top solar power plants on the residential buildings across the has been approved. मतलब जो रेजिडेंशियल बिल्डिंग होंगी उनके ऊपर क्या लगाए जाएंगे, ये सोलर पावर प्लांट लगाए जाएंगे, सोलर लगाए जाएंगे ताकि एक सोलर पावर प्लांट बना सकें, ठीक, रूफ टॉप के ऊपर। तो ऐसा करने वाला कौन <clears throat> हो गया है? तो अब जम्मू कश्मीर, तो आंसर हो जाएगा इसका बेटा जम्मू और कश्मीर हो गया है। आगे बढ़ेंगे, अब इसके साथ देखते हैं बेटा यहाँ से कि वो is the current chief secretary of Madhya Pradesh who recently got extension. Madhya Pradesh के वर्तमान मुख्य सचिव कौन है जिन्हें हाल ही में विस्तार मिला है? विश्वास मेहता, टी एम विजय भास्कर, इकबाल एस बैंस या फिर बसंत प्रताप <clears throat> सिंह। इनमें से क्या आंसर होगा जरा बताइए। तो who is the current chief secretary of Madhya Pradesh who recently got extension, बताइए। इकबाल एस बैंस, तो आंसर जाके बेटा यहाँ से Iqbal S Bains is the right answer. ठीक है, आगे बढ़ेंगे इसी के साथ। Which state government has decided to promote one district one sport scheme है, तो मैं बता चुका हूँ पहले भी कि one district one sport, one district one sport scheme को जो प्रमोट कर रहा है वो कौन कर रहा है, वो है हमारा यूपी, अपना उत्तर प्रदेश, यूपी हो जाएगा, राइट। आगे बढ़ेंगे। अच्छा हाँ, एक सवाल और पूछा गया था कल के पेपर में, पूछा गया था कि आ, पाकिस्तान में एक कोई वो है, क्या बोलते हैं, स्टेडियम है जो मुझसे नहीं हुआ, जो मैं छोड़ के आया हूँ। पाकिस्तान को स्टेडियम है जो हमारे आ, कोई क्लासिकल क्लासिकल या तो मतलब उसमें नाम थे, आ, क्या बोलते हैं, तबला वादक जाकिर हुसैन जी का नाम था, बिस्मिल्लाह खान जी का नाम था, और दो नाम थे कि किसके नाम के ऊपर पाकिस्तान में जो स्टेडियम है वो बना हुआ है। किसी को आइडिया है इसका? मैंने देखा नहीं अभी। किसके नाम पर स्टेडियम बना हुआ है, कहाँ पर? पाकिस्तान में। चलो बताओ। तो अभी ये भी क्वेश्चन आया था एसएससी के हिसाब से, क्वेश्चन थोड़ा सा बढ़िया शानदार था। <laughs> चलो, किसी को आइडिया है इस चीज़ का? किसी को पता है इसका जवाब क्वेश्चन का कि कौन, किसके नाम पर, कौन से फेमस हमारे क्लासिकल हमारे जो रहे हैं, क्या बोलते हैं, म्यूजिशियन, उनके नाम पर जो है वो रखा गया है, क्या बोलते हैं, स्टेडियम का नाम। चलिए, किसी ने अभी तक जवाब नहीं दिया है, बट दीजिएगा, अगर जिसको पता हो कमेंट बॉक्स में जवाब दीजिएगा क्लास खत्म होने के बाद। ठीक, आगे बढ़ेंगे। जम्मू और कश्मीर के उपराज्यपाल ने निम्नलिखित में से किस जिले में अमर जवान शौर्य स्थल का उद्घाटन किया है? Jammu and Kashmir lieutenant governor inaugurated Amar Jawan Shaurya Sthal in which of the following district? Answer क्या हो जाएगा? रियासी, गंदरबल, बारामूला या फिर कुपवाड़ा। अब देखो ये सवाल जो होते हैं ना, ये सवाल मतलब कैसे करेगा आदमी, मतलब मैं current affairs पढ़ के जाऊंगा, कहाँ पढ़ के जाऊंगा, पाकिस्तान थोड़ी मुझे पढ़ के जाऊंगा। तो ये ऐसा होता है कि कभी किसी को पता हो गया, किसी को तुक्का लग गया लग गया, वरना ये सिलेबस में तो है नहीं।
ठीक है, आगे बढ़ेंगे। तो सियासी, गांदरबल, बारामूला या फिर कुपवाड़ा में से आंसर हो जाएगा Reasi. Reasi is the right answer. ठीक है, आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन से आता है कि निम्नलिखित में से भारतीय नौसेना का कौन सा जहाज वियतनाम पीपल्स नेवी के साथ कई मुद्दों पर बातचीत करने के लिए 2 दिसंबर 2022 को ही ची मिना सिटी वियतनाम पहुंचा है। ची मिना सिटी वियतनाम पहुंचा है। तो आईएनएस शिवालिक और INS Kamorta, INS Kavaratti and INS Gangotri, INS Kavaratti और आईएनएस विराट, आईएनएस दिल्ली और आईएनएस कामोर्टा, इनमें से क्या आंसर सही हो जाएगा? चलिए, Shivalik and the Kamorta, very good answer हो जाएगा आईएनएस शिवालिक और आईएनएस कामोर्टा जो है यहाँ पर वियतनाम पहुंचे हैं। ठीक है, आगे बढ़ेंगे। भारत के राष्ट्रीय पिछड़ा वर्ग आयोग का गठन किस वर्ष किया गया था? The in which year the India's National Commission for the Backward Classes. तो National Commission for the Backward Classes कब फॉर्मेशन किया गया था इसको? उन्नीस सौ इक्यानवे, बानवे, तिरानवे, चौरानवे, इक्यानवे, बानवे, तिरानवे, चौरानवे से आंसर हो जाएगा आपका कौन सा? तिरानवे हो जाएगा, नाइनटीन नाइनटी थ्री। आगे बढ़ेंगे। दिसंबर 2022 में राष्ट्रीय पिछड़ा वर्ग आयोग के अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो यहाँ पर इसके जो अध्यक्ष हैं इनकी नियुक्ति हुई है, तो अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? किशोर कुमार बासा, हंसराज गंगाराम अहीर, या फिर राजीव संजीव चोपड़ा, या फिर पार्थ सतपथी। इनमें से सही जवाब क्या हो जाएगा जरा बताएं। हंसराज गंगाराम अहीर, चलो भाई बढ़िया, हंसराज गंगाराम अहीर क्या हो जाएगा इसका सही जवाब हो जाएगा। ठीक है, आगे देखते हैं। वर्ष 2022-23 के लिए Institute of the Cost Accountant of India का नया अध्यक्ष किसे चुना गया है? तो who has been elected as the new president of the Institute of the Cost Accountants of India for the year 2022-23? Prashant Kumar, Vijendra Sharma, A S Sanjay Kumar या फिर प्रसून जोशी। इनमें से सही जवाब क्या हो जाएगा? चलिए आंसर क्या हो जाएगा इसका जरा बताइए। तो Institute of the Cost Accountant of the India का नया अध्यक्ष जो बनाया गया है वो है हमारे कौन? विजेंद्र शर्मा जी हैं। कौन है? Vijendra Sharma is the right answer हो जाएगा, विजेंद्र शर्मा। ठीक है, आगे बढ़ेंगे इसी के साथ। वयोवृद्ध उड़िया फिल्म अभिनेत्री झरना दास, जो मैंने बताया था अभी, झरना दास का 2 दिसंबर 2022 को निधन हो गया है। उन्होंने किस वर्ष गुरु केलुचरण महापात्र पुरस्कार जीता है? चलो बता फटाफट जल्दी से, कब जीता था उन्होंने अवार्ड? तो अभी 2 दिसंबर 2022 को निधन हो गया इनका, और इन्होंने 2014, 15, 16, 17 कब जीता था? तो 2016 इज द राइट आंसर हो जाएगा। इन्होंने जीता था पुरस्कार गुरु केलुचरण महापात्रा। ठीक, आगे बढ़ेंगे। अमेरिकी थिंक टैंक जिनका नाम है अर्ली वार्निंग प्रोजेक्ट की दिसंबर 2022 में एक नई रिपोर्ट के अनुसार किस देश ने नई सामूहिक हत्याओं के मामले में उच्चतम जोखिम वाले देशों की सूची में शीर्ष स्थान हासिल किया है? भारत, ईरान, पाकिस्तान या फिर अफगानिस्तान? <clears throat> बढ़िया सवाल है।
According to a new report by a US think tank Early Warning Project in December 2022, which country has topped the list of the countries at the highest risk of experiencing new mass killing? तो आंसर हो जाएगा बेटा कौन सा, ये पाकिस्तान हो जाएगा। ठीक है, आपका कई मामलों में सामूहिक हत्याएं की जा रही हैं यहाँ पर, new mass killing is the Pakistan. ठीक है, आगे बढ़ेंगे इसी के साथ। नागरिक विमानन मंत्री ज्योतिरादित्य सिंधिया ने 2 दिसंबर 2022 को विस्तारा एविएशन द्वारा पुणे से किस देश के लिए सीधी अंतर्राष्ट्रीय उड़ानों को हरी झंडी दिखाई है? मतलब नॉर्मल फ्लाइट्स की तुलना में विस्तारा के रेट इन्होंने हाई कर रखे हैं। अब I don't know why, क्योंकि अभी मैं चेक कर रहा हूँ तो विस्तारा के रेट जो हैं वो और फ्लाइट्स के मुकाबले, मतलब और जो प्लेटफॉर्म के मुकाबले ज़्यादा ज़्यादा हैं और इसके चार्जेज भी ज़्यादा हैं विस्तारा के, राइट। और विस्तारा ने भी टाटा के साथ क्या किया है, टाटा के साथ इन्होंने टाई अप भी किया है, टाटा के साथ मर्ज हो गए हैं विस्तारा, टाटा और एक कंपनी और है जो तीनों साथ में मर्ज हुई है। कौन सी है जरा बताइए। चलिए, हम्म, विस्तारा बहुत स्टैंडर्ड है, विस्तारा काफ़ी स्टैंडर्ड है। इस बार टिकट विस्तारा से की है मैंने जानबूझ के। विस्तारा टाटा वालों की है, विस्तारा थोड़ी सी स्टैंडर्ड है, आज मैंने सुना है ऐसा, राइट। तो विस्तारा जो है आपको याद रखेंगे, यहाँ पर उन्होंने किसके लिए, सिंगापुर के लिए किया है उन्होंने, सिंगापुर। ठीक है, एयर एशिया और एक एयर एशिया है और कौन है, गो फर्स्ट भी है, एयर एशिया भी है, गो फर्स्ट भी है, राइट, स्पाइस जेट भी है। चलिए आगे बढ़ेंगे। अगला क्वेश्चन यहाँ से आता है कि अंतर्राष्ट्रीय दिव्यांगजन दिवस आईडीपीडी 2022 की थीम क्या है? <clears throat> चलिए पता जल्दी से बेटा क्या हो जाएगा, अंतर्राष्ट्रीय दिव्यांगजन दिवस आईडीपीडी 2022 की थीम क्या हो जाएगी? मीनल जल्दी बैठिए, फटाफट जवाब निकालिए, जवाब निकालने के बाद बैठिए। अंतर्राष्ट्रीय दिव्यांगजन दिवस I P I D P D 2022 की थीम क्या है? <clears throat> Leadership and the participation of the persons with disabilities toward an inclusive, accessible and sustainable post COVID nineteen. But ये हटा दो इसको, ऐसे देख लो, है इंग्लिश में लेकिन हिंदी में लिख रखा है, पता नहीं क्यों। चलिए आगे बढ़ेंगे, तो आंसर इसका हो जाएगा बेटा ये हो जाएगा transformative solutions for the inclusive development, the role of innovation in the in the in the fuelling and accessible to accessible and the equitable world. तो क्या हो जाएगा ये आंसर, क्या हो जाएगा यहाँ से ठीक हो जाएगा, second one is the right answer. ठीक है, आगे बढ़ते हैं। चलो अब अगला सवाल यहाँ से आता है बेटा कि who inaugurated a three day Swar Dharohar festival in the New Delhi on 2 दिसंबर 2022। 2 दिसंबर 2022 को नई दिल्ली में 3 दिवसीय स्वर धरोहर महोत्सव का उद्घाटन किसने किया है? तो आंसर क्या हो जाएगा जरा बताइए। Niladri Kumari and the Pandit Ramesh Tripathi, ठीक है। Mehtab Ali and the Pandit Lalit Prasad, ठीक है। Mehtab Ali and the Pandit Ramesh Tripathi या फिर नीलाद्री कुमारी एंड the पंडित ललित प्रसाद, इनमें से सही जवाब क्या हो जाएगा? चलो आंसर होगा इसका कौन सा? Mehtab and the Lalit. Answer हो जाएगा Mehtab Ali and the Pandit Lalit Prasad. So B is the right answer हो जाएगा। बी क्या होगा इसका? राइट आंसर होगा। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। अगला सवाल यहाँ से आता है दोस्त कि World Computer Literacy Day it's celebrated on December दो every year. World Computer Literacy Day was first marked in which year by the National Institute of the Information Technology. तो यहाँ पे देखेंगे विश्व कंप्यूटर साक्षरता दिवस हर साल दो दिसंबर को मनाया जाता है। राष्ट्रीय सूचना प्रौद्योगिकी संस्थान द्वारा विश्व कंप्यूटर साक्षरता दिवस पहली बार किस वर्ष मनाया गया था? तो यहाँ पर हो जाएगा बेटा कौन सा, ये दो हज़ार एक हो जाएगा। ठीक है, तो कुछ क्वेश्चन थे आपके, उनको अच्छे से याद कर लेंगे ना। स्टडी जीके के जो क्वेश्चन मैंने दिए हैं ये आप होमवर्क में करेंगे, इसको होमवर्क में रखेंगे आप लोग। और इसके साथ साथ टेलीग्राम ग्रुप जो है मेरा APS Sir testbook के नाम से है, इसको क्या करेंगे आप लोग ज्वाइन कर लेंगे। क्लास के पीडीएफ लिंक वगैरह यहीं पे मिलेगी। और होमवर्क आपका यही है कि आपको क्या करना है, स्टडी जीके के सवाल जो हैं वो करने हैं। इसके अलावा अगर मैं बात करूं तो आप लोग एक काम करिएगा, अगर आपको टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन करना है और आपके लिए एक न्यूज़ भी है मेरे पास, आप जाएंगे इधर जहाँ पे आपकी क्लास चल रही है यूट्यूब पर, आप क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद <clears throat> खुल जा सिम सिम, तो तक पता नहीं कहाँ चल रही है। चलिए चलिए पता नहीं कहाँ चल रही है, मुझे दिख नहीं रही अभी। खैर इसको देखता हूँ एक बार, मैं चैनल्स पे जाता हूँ, चैनल्स पे देखूंगा super coaching UP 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 super coaching UP, कहाँ गया सुपर कोचिंग यूपी, ये रहा। इसको क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद सुपर कोचिंग, अच्छा यही जी कैसे खुल गया ये, ये क्लास चल रही है, इसको क्लिक करेंगे आप लोग। क्लिक करने के बाद नीचे आएंगे, इसको क्लिक करेंगे, लाइक करेंगे और नीचे आएंगे। यहाँ पे आप टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर सकते हैं, सीधे जाके यहाँ पर सीधे आप टेलीग्राम पे पहुँच जाएंगे। और यहाँ पर आप पहुँच जाएंगे सीधे हमारे ऐप पर, जहाँ पर जाके आप जो इसके कोर्सेज वगैरह हैं इनका क्या उठा सकते हैं, फ़ायदा उठा सकते हैं, लाभ उठा सकते हैं और मेरा कोड लगा सकते हैं APS, जहाँ पे आपको ये बहुत ही कम रेट में छः महीने का देखिए अब सिर्फ आपको कितने मिल रहा है, टू नाइन्टी नाइन में मिल रहा है, जो कि सत्ताईस सौ का हुआ करता था, टू नाइन्टी नाइन ओनली। कूपन लगाएंगे यहाँ पे APS तो आपको और डिस्काउंट मिल जाएगा यहाँ पर इसके साथ में। और इसके साथ देखोगे इधर कि ठीक है, इसको ज्वाइन कर लीजिए आराम से, कोड लगा दीजिएगा APS। और मास्टर क्लास भी आपकी चल रही है, वो मास्टर क्लास एक चलती है सुबह साढ़े नौ बजे और एक चलती है शाम को दस बजे। तब तक के लिए good bye, tata, take care, bye bye.